शिल्पा ने अपने करियर की शुरुआत फिल्म भाभी में नेगेटिव रोल से की थी। फिल्म उद्योग में प्रवेश करने में उनके फैसले से उनका परिवार शुरू में नाखुश था। शुरुआत में उन्होंने कुछ तेलुगु फिल्म की, लेकिन दुर्भाग्य से वे बंद हो गई, जिसके बाद उन्हें टीवी इंडस्ट्री में अपनी किस्मत आजमाई। टीवी की ओर रुख करना उनके लिए सही कदम साबित हुआ, क्योंकि वह कई हिट शो का हिस्सा बनी, जैसे मिस इंडिया, हातिम और संजीवनी। वह एन टीवी के लोकप्रिय कॉमेडी धारावाहिक भाभी जी घर पर है में अंगूरी की भूमिका के प्रसिद्ध हुई थी। 2015 में अंगूरी की भूमिका ने उन्हें कॉमिक रोल में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का इंडियन टेली अवार्ड दिलाया। वह शिरडी के साईं बाबा और भगवान गणेश की प्रबल भक्त थे। वह अपने जी टीवी के सीरियल मायका के को स्टार रोमित राज के साथ सीरियस रिलेशनशिप में थी, लेकिन किसी वजह से उनकी शादी टूट गई। एक बार उन्हें भाभी जी घर पर है के सेट पर गंभीर माइग्रेन अटैक का सामना करना पड़ा था, लेकिन इसके बावजूद उन्हें अपनी शूटिंग जारी रखी। 2016 में उन्हें अपने शॉर्ट मुद्दों और धारावाहिक की टीम और प्रोडक्शन हाउस के साथ समस्याओं के कारण भाभी जी घर पर है छोड़ दिया। यह तक कि शुभांगी आते की जगह लेने के बाद उन्होंने एमएस नेता राज ठाकरे का भी समर्थन लिया। उन्होंने फिल्म पटेल की पंजाबी शादी में मारो लाइन नाम का एक आइटम सॉन्ग किया था, जिसके बाद उन्हें उनके अधिक वजन के लिए सोशल मीडिया पर ट्रोल किया गया था। 2017 में उन्हें बिग बॉस 11 के घर में प्रवेश किया और मंच पर विकास गुप्ता के साथ लड़ाई की, जिसमें सलमान खान भी आवक रह गए। शिल्पा अपने साथी बिग बॉस 11 के प्रतियोगी विकास गुप्ता को बिग बॉस के घर में प्रवेश करने से पहले जानती थी। 14 जनवरी 2018 को शिल्पा को बिग बॉस 11 का विजेता घोषित किया गया था। अक्टूबर 2022 में उन्होंने शो से बाहर होने के बाद झलक दिखला जा दस के जज करण जौहर, माधुरी दीक्षित और नोरा फतेही की आलोचना की, जिसमें उन्होंने एक प्रतियोगी के रूप में भाग लिया था। उन्होंने आरोप लगाया कि जज प्रतियोगिता के प्रदर्शन पर बहुत कठोर थे और उन्होंने अनुरोध किया कि उन्हें प्रतियोगिता पर नरमी बरतनी चाहिए। इंस्टाग्राम पर शेयर किए गए एक वीडियो में शिल्पा ने कहा, झलक दिखला जा के सभी जजों से मेरा विनम्र अनुरोध है, उनसे अनुरोध है कि वे प्रतियोगिता पर नरमी बरतें और इसे एक मनोरंजन के शो में लें।